नमश्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त संचेत और स्वागत करता हूँ इस वीडियो सिरीज में जहां हम डिसकेशन करें रिलेशन्स पर तो दोस्तों लास्ट वीडियो तो हमने बाद कम्प्लीट की थी बूलें अलजब्रा की और मेरे काल से भी सारे लॉजिक जो हम डि अलजब्रा है के ने जिसके लिए कॉम्प्लीमेंटे डिस्ट्रिबूटेड तो मेरे काल से जितने भी प्रिवेस वीडियो हमने देखिए उन सबका कंक्लूजन और नॉलिज दोस्तों यहां इस्तमाल होगी तो और आम से के कुश्चन ट्राई करते हैं क्या लर्निंग हमार से तो चलिए फर्स केस देखते अफकॉस एक सेट है हमारे पास 2,3,4,9,12,18 विद डिवीजन ऑपरेटर तो फोस्तों से लिखा हुआ है तो थोड़ा सा मैंने ट्राई किया है क्योंकि बने बनाये स्ट्रक्चर पर काफी प्राक्टिस हमने किया है तो चलिए एक बार चोटे नमबर से स्टार्ट करता हूं तो सबसे चोटा नमबर है हमारे पास 2 तो देखे प्रॉसस क्या है दुबार एक बार याद करेंगे जब भी रिलेशन आपको बनाना हो तो एक एक नमबर से स्टार्ट करें तो सबसे चोटे नमबर से स्टार्ट किया 2 से अब अगला नमबर है 3, तो पहले देखें क्या 2, 3 से related होगा क्या क्या 2, 3 को divide कर पा रहा हा नहीं कर पा रहा है, तो 3, will be independent number. तो यहाँ पर हमारे पास 3 separate में लिखा diffusing अगला नमबर है 4, क्या 2, अब देखें 4 को कौन क्षा apprendre Cartoonारब 59, 2 कर है दोस्तों वो 3 से divisible है और 2 या 4 से related नहीं है अगला number 12 अब देखे सबसे पहले मौका जो है वो topmost element को मिलता है जैसे हम जानते हैं transitive edges नहीं लगानी हमको तो concept समझेगा मैं चाहूं तो 12 को 2 से भी relate कर सकता हूं 2 को 12 से reason being 2 भी 12 को divide करता है बट जैसे हम बहुत पहले बात कर चुग है कि transitive edges लगाने की ज़रुद नहीं है यहाँ पर तो सबसे पहले जो सबसे topmost element उनको हम try करते हैं तो 12 जो है देखे वो divide हो जाएगा किस से मान लीजाए 4 से तो 4 को मौका दूँगा क्या 9 से 3 से डिवाइड होगा जी नहीं क्या 3 से डिवाइड होगा जी हाँ तो देखे 4 के साथ 3 भी यहाँ पर आने वाला है तो यहीं अप्रोच है एक एक वेल्यू करके एड़ करते हैं अगर नहीं कर पाता फिर उस series में उसका next value करते हैं तो यहाँ पर 4 को मौका दिया 4 ने रिलेट किया 9 को मौका दिया 9 ने नहीं किया तो अगला chance में थ्री को दिया अब देखे एगला नंबर हमारे पास आगया 12 के बाद है sorry 18 18 आप देखेंगे तो माले जी 18 यहाँ कहीं रख देता हूं तो अगें वह वाली अप्रोच पहले-पहले सिस्टम को मौका दिया क्या आप देख सकते हैं 11 रिलेट करे का जी नहीं कह फोर रिलेट करेगा तो यहाँ यहाँ पर देखेंगे क्या 9 रिलेट करे गा तो कुछ इस तरह का structure आपको मिल गया यह finally हमारे पास एक has diagram बना है तो again पहला जो knowledge है वो है has diagram बनाने का अब हम check कर सकते हैं तो आप देख के मुझे बताइए यह कौन सा structure है of course में रिखाल से यह तो lattice भी नहीं है because again जैसे पूछ सकता हूँ आपसे 2 और 3 के लिए जो है वो meet exist नहीं करता वेकर आप देख सकते हैं 2 और 3 का कोई भी lower bound नहीं और lower bound नहीं है तो आप बोल सकते हैं कि greatest lower bound भी नहीं होगा similarly 18 और 12 के लिएम बोल सकते हैं join exist नहीं करता वेकर 18 और 12 का upper bound नहीं है और upper bound नहीं होगा तो least upper bound भी दोस्तों नहीं होगा तो इसका मतलब finally conclude कर सकते हैं यह structure ना join semi lattice है ना meet semi lattice है ना lattice है तो आगे तो कुछ भी नहीं होगा तो conclusion लिख देते हैं let me say यह सिर्फ एक post set है इसके आगे कुछ भी नहीं है ना okay अगला किस दिखते हैं तो यहाँ पर दोस्तों है real number with less than equal to the real number आप बोल सकते हैं range होगी minus infinity से plus infinity तक let me say from plus infinity vertically draw कर रहा हूँ विएस आप जानते हैं है इस diagram में vertically design करते हैं और बीच में कहीं आपको मिलेगा 0 और less than equal to value तो माली जब 1 है 2 है 3 so and and so far similarly minus 1 minus 2 and so and and so far SM relate कर सकते हैं तो 2 देखे 3 से relate क्या 3 जो है जो 4 से relate करेगा इस तरह से check कर सकते हैं तो अब सबसे बढ़े देख लेता है join or meet exist करेगा के नहीं तो of course 2 और या 1 और 3 का join दोस्तो 3 ही होने वाला है वही वाली कहानी 1 और 3 का upper bound होगा 3 और उससे सारे बड़े number और उसकी least value होगी 3 similarly 1 और 3 का lower bound होगा 1 उससे सारे छोटे number लेकिन greatest होगा 1 तो किनी भी दो number के लिए जो है वह join or meet exist करेगा तो of course यह जो है लेटेस है आप देख सक्टेवे से अन बाउंडड़ लेटेस है में गवाज जैसा हम बोल देना every number on a number line every number has its successor and predecessor तो कोई सबसे बड़ा सबसे छोटा नंबर हमारे पास नहीं है तो यह example होगा एक unbounded letters का बट अगली बात सोच सकते हैं क्या यह unbounded letters distributive होगा तो देखें distributive हम क्या सोचते हैं हर किसी element के लिए compliment exist करें या ना करें लेकिन एक से जादा नहीं होना चाहिए distributive वाली बात रखेंगे तो at most one compliment हमने सीखा था तो माली सबसे करें देखता है one का compliment कौन होगा तो दीखें one को आप किसी के साथ भी join और meet करेंगे तो मेरे खाल से उसके लिए compliment आपको नजर नहीं आएगा विकास जॉइन करने में मिलना चाहिए आपर बांड मील करने मिलना चाहिए लोर बांड और यहां पर तो compliment का logically concept ही आप बोल सकते की applicable नहीं यह reason being की upper bound और lower bound system में नहीं है तो हाँ यह distributive है because compliment नहीं मिला तो conclude कर सकते हैं यहां यह structure बन गया distributive lattice concept समझेगा straight line हमको मिली तो lattice हमको मिला यह बात समझ आ गई अगली बात किसी भी element के लिए यहां पर compliment exist नहीं करेगा because maximum और minimum value जो है वो defined नहीं यह unbounded system है तो compliment नहीं होता है तो हम मानते हैं कि वो distributive lattice की category में चला जाता है ठीक है तो चलिए दोस्तों अगला question देखते हैं यहां पर हमारे पास है D81 along with division तो जैसा हमने शार्ट पहले भी discuss किया है इस question को कैसे read करना है D81 means यह सेट है दोस्तों उन सारे numbers का जो 81 को जो है perfectly divide कर सकते हैं तो कौन कौन से number होंगे तो मैंने खाल से कहानी start होगी 1 से 1 के बाद 3 के बाद 3 के बाद you can have here of course 9 then 27 and then 81 है ना तो एक तरह का straight line आपको मिलेगा with division अब of course logic है क्या straight line lattice होता है जी हाँ हमने पहली बहुत सारे questions रही किया है क्या यह complimented lattice है कि distributive तो of course जैसे last question हमने देखा दोस्तों यहां पर compliment जो है वो exist नहीं करेंगे because 1 और 81 के लिए तो होगा but 3 of course यहां पर कोई compliment नहीं होगा आप किसी भी element के साथ pair करके देखेंगे तो आपको system का upper bound या lower bound जो है नहीं मिलेगा तो again यह पहुँच जाएगा हमारा distributive lattice की category में because या तो compliment exists नहीं करा 3,9 और 27 किलोर करा भी तो वो है एक अगला question देखे है D 18 तो फिर वो ही कहानी देखे 18 को कौन-कौन divide कर सकता है तो 1 आएगा और मेरे खाल से इस बाद 2 और 3 दोनो independent value हमारे पास आ जाएंगे उसके पाद 3 आ गया then 4 डिवाइड नहीं करेगा 5,6 एक factor होगा तो 6 भी मेरे खाल से दोनों से relate देखे कर रहा है 2 से भी करेगा और 3 से भी करेगा अगला value हो गया हमारा 9 9 जो है वो सिर्फ 3 से करेगा तो 6 को जो है वो 2 की side में बना देता है तो this is how 2 will be related this is 9 और last value दोस्तों को मिलेगी 18 जो दोनों से relate करेगा इस तरह के structure पर हमने पहले भी काम किया है यह structure देखे lattice है और of course 2 का compliment होगा 9 9 का compliment होगा 18 बट यहाँ पर आप देखेंगे तो 6 और 3 के लिए जो है वो compliment exist नहीं करेगा तो जोस्तों यह भी पहुँच गया हमारा distributed lattice की category में है ना तो बस वही logic आपको करना है question पढ़ना है question के according diagram बनाना है because कभी कभी ऐसा हो सकता है इसी वैसे एक्जामपल सम्ट्राइगर रहे है कि diagram आपको बनाना पड़े है ना तो बने-बना diagram पर चेक करना भी important है लेकिन diagram बनाने की जो art है वो भी थोड़ा सा आपको सीखना है तो अब देखे अफकॉस यहां पर है D110 तो सोचे कौन-कौन से factors होंगे 110 तो मैं again start करता हूँ 1 देखे factor होगा और उसके बाद 2 एक factor होगा 3 I think यहां divide नहीं कर पाएगा उस सब के सब प्राइम नंबर है तो कोई भी दूसरे से relate नहीं करेगा तो सब independent path ही follow करेंगे और उसकरत क्या logic है factor by factor दिखते चलिए 2 और 5 का factor of course होने वाला है 10, 2 और 11 का factor होगा 22 और 5 और 11 का factor होगा multiply होगा 55 और मेरे कासे free ultimately सब के सब जो है merge कर सकते है 110 पे तो कुछ इस तरह का structure आपको मिलेगा और हमने पहले भी काम किया दोस्तों ये एक perfect boolean algebra है 2 का compliment है I think 55, 11 का compliment यहां पर हो गया 10, 5 का है 22 और 1 का है 11 तो finally आप बोल सकते है B, D 110 is a perfect boolean algebra अब एक shortcut आपको बताता हूं क्या कोई भी number है let me say D subscript 10 with a division तो हम बोल सकते हैं कि ये एक perfect boolean algebra होगा if this dn is a you can say if this dn is a perfect square a perfect dn is a square free integer I am sorry if this dn is a square free integer इस बात का मतलब क्या है अभी इस कदेगी discussion करता हूं परकूस कई बार exam में सकिया कि इस format पर question आपसे पूछता है अगर ये shortcut trick आपको पता है तो आप directly answer कर सकते हैं मतलब जैसे for example यह हमारे पास था D18 तो आपने देखा कौन 27 and 81 यह सब elements हमारे पास थे हम बोलते हैं कि जितने भी elements हमारे पास हैं उसमें से कोई भी element perfect square नहीं होना चाहिए perfect square नहीं होना चाहिए तो देखें आपर 9 is a perfect square है ना 9 किसका perfect square है तो 9 3 का perfect square है तो अब यह जो structure है यह boolean algebra नहीं होगा concept समझेगा shortcut trick है अगर dn के अंदर जितन perfect square नहीं है तो मैं dn को बोल सकता हूँ कि dn is a square free integer और अगर dn square free integer है तो वो division के साथ हमेशे एक boolean algebra बनाता है यह mathematical property है तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर मिला आपको 9 जो again perfect square है गेम खराब कर दिया अब यहाँ पर देखें कोई भी element ऐसा नहीं है जो कि perfect square हो तो इ एक boolean algebra है एक बार shortcut देख लिए तब like 45 आप imagine करिए factor कौन कौन होंगे तो 1 होगा 3 होगा 5 होगा then I think 9 होगा 15 होगा और 45 होगा of course आपको मिल गया 9 तो 45 जो है वो boolean algebra नहीं होगा मैं पहले से पता है बड़ चलिए फिर भी एक बार ड्रॉ करके देखते हैं तो 45 के लिए 15 और 15 जो है वो 3 से भी रिलेट करेगा और फाइनली आपको मिलेगा 45 और अगेन हम जानते हैं बुलेल जब रहा नहीं है वो 3 और 15 के लिए जो है वो compliment exist नहीं करता है इस तरह के structure पर काम किया है हमने 64 तो मेरी खाल से एक straight line आपको मिलेगी 1 के बाद मिलेगा 2 के बाद 4, 8, 16 32 और 64 64 तो अगेन इस तरह के structure पर हमने काम किया है एक straight line आपको मिला है तो हम जानते हैं कि यह जो है वो बनने वाला है distributive lattice because of course lattice तो यह होगा because of course lattice तो यह होगा बर हर किसी के लिए जो है वो compliment यह exist नहीं करेगा सिर्फ 1 और 64 को छोड़के अगला value मिलेगा 30 तो 30 के बाद factors होचते कौन-कौन मिलेगा 1 मिलने वाला है 2 मिलेगा 3 मिलेगा 5 मिलेगा then 6 मिलेगा and then 6 के बाद आपको क्या-क्या मिलने वाला है 30 is an example तो आपको 10 मिलेगा 15 मिलेगा और 30 मिलेगा क्या कोई perfect square है जी नहीं कमले यह भी boolean algebra होने वाला आप draw करके देख सकते हैं तो 1 के साथ 2, 3 & 5 directly arrangement में आपको मिलेगे फिर नजर आएगा 6 और 2 & 5 का factor हो गया 10 & 3 और 15 का factor हो गया 15 and then आपको directly दोस्तों मिलेगा 30 yes it is boolean algebra 2, 10 जो है वो भी boolean algebra होगा of course because 1, 2, 5 & 10 और कोई भी perfect square नहीं है कुछ इस तरह का structure आपको मिलेगा 1, 2, 3 & 15 यह एक और special case है structure बाद में कुछ familiar आपको नजर आएगा but एक बार solve करना बनता इसको तो here you have a power set along with a subset operation तो एक बार देखिए power set with a subset एक example मैंने code कि हमाने लिए कोई set है हमारे पास A जिसमें हमने लिए 3 elements let me say A, B, C तो power set of A दोस्तों क्या होने वाला है तो that will be 5 और जैसे हम जानते है power set is set of every possible subset तो सारे combination दोस्तों मैं यहाँ पर बना लेता हूं A, B होगा A, C होगा then you'll have B, C and then you'll have A, B, C है ना अब देखिए subset के response के जब draw करेंगे तो base पर देखिए आने वाला है 5 फिर 5 से कौन relate करेगा A, B, C तीनों के तीनों set relate करेंगे और फिर ही अपने combination बनाएंगे तो यहाँ पर नजर आएगा आपको set A, B यहाँ पर of course नजर आएगा set B, C और यहाँ पर नजर आएगा आपको A, C और यह तीनों के तीनों जो हमारा main set है A, B से relate करेंगे तो फिर वो यह उसी तरह का structure है यह भी एक boolean algebra है एक बढ़ ध्यान रखेगा कोई भी set power set कोई भी set का power set subset के respect में जो है वो दोस्तों हमेशा boolean algebra बनता है एक और देखिए इसमें मज़े की बात क्या है कि आप set structure पर काम कर रहे है और मैंने बार बर इस पू कॉप्लिमेंट डूढ़ना कि इतना असान है मैं आपसे पूछूँगा one का कॉप्लिमेंट कौन है तो आप बिना सोचे देख लीजे और बता दीजिए one का कॉप्लिमेंट है bc कैसे बता पाएंगे टोटल सेट क्या था one का नाम सॉरी a a का कॉप्लिमेंट कौन है bc वो क्य सब्सक्राइब यहां पर मीट जो है वो इंट्रसेक्शन बनेगा आप देखिए a bbc का मीट क्या है और वह क्यों बिकॉस a bbc का इंट्रसेक्शन करेंगे तो कॉमन एलिमेंट सिर्फ b ही मिलने वाला है या मान लिजे a c का यूनियन वह एसी मिलने वाला बिकॉस अगर किस सेट के अंदर है a और किसी सेट के अंदर है c तो दोनों का यूनियन करेंगे तो अफ्कॉस a c दोस्तों आपको मिलेगा तो खेर इस तरह का स्ट्रक्चर जो है वह हमेशा बुलिन अल्जबरा बनता है आप पावर सेट अलॉंग विदा सब्सेट ऑपरेशन कुछ एक्जाम तो दोस्तों मुझे लगता है अब एक लिए काफी चीज हमने डिसकस कर ली है इस वीडियो सेरीज के अंदर तो आप यह सारा लोजिक डिसकस करिए उसके बाद अगर आपको लगता है कि कुछ टॉपिक्स या कुछ प्रैक्टिस कोश्चन्स आपको चाहिए तो प्लीज कम जितने भी इंपॉर्टन टॉपिक थे शायद हमने कवर कर लिये हैं लेकिन अफकॉस थेोरिटिकल थेोरम्स बहुत सारे हैं प्रूफ बहुत सारे हैं अलगले एक्जाम में कई बार कुश्चन्स रेफर कियें तो कोई भी प्रॉब्लम दोस्त आपको हो उसका कमेंट में ल बन्यवाद